दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि साल 2020 में जब तब के अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप भारत के दौरे पे आए थे, तब भारत और अमेरिका के बीच में एडिशनल अपाचे हेलीकॉप्टर मतलब आर्मी के छह अपाचे हेलीकॉप्टरों को लेकर एक समझौता हुआ था। और रिपोर्ट के मुताबिक अब इंडियन आर्मी को जल्द ही इन हेलीकॉप्टरों का डिलीवरी जहां पे अमेरिका के तरफ से किया जाएगा तो वहीं पे इंडियन आर्मी के तरफ से भी इन हेलीकॉप्टरों को कहाँ पे डिप्लॉय किया जाएगा इसका भी तैयारी शुरू कर दिया गया है। और दोस्तों, इस तैयारी के बारे में सुन के पाकिस्तान के पैर के नीचे का जमीन खिसकने वाला है, क्योंकि रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन आर्मी के द्वारा शायद इन हेलीकॉप्टरों का डिप्लॉयमेंट राजस्थान के डेजर्ट एरिया मतलब थार के डेजर्ट में किया जा सकता है। और दोस्तों, अगर इसका डिप्लॉयमेंट राजस्थान में किया जाएगा तो ऑब्वियसली ये पाकिस्तान के साथ लगे हुए बॉर्डर रीजन में होगा, जहां पे कि इसका उपयोग डेजर्ट वॉरफेयर और क्लोज एयर सपोर्ट के लिए किया जाएगा। और दोस्तों, ये जो खबर है ये पाकिस्तान को डरने के लिए काफी है। दोस्तों, मैं इन हेलीकॉप्टरों के राजस्थान में डिप्लॉय होने का बाद इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि हाल ही में कुछ मीडिया रिपोर्टों में दावा किया गया है कि इंडियन आर्मी को जो अपाचे हेलीकॉप्टर मिलेगा, असल में ये जो हेलीकॉप्टर है ये डेजर्ट कैमोफ्लेज में मिल सकता है। और डेजर्ट कैमोफ्लेज का मतलब ये है कि इसे रेगिस्तानी एरिया में डिप्लॉय किया जाएगा और भारत में रेगिस्तान बोलने से राजस्थान के थार का डेजर्ट ही है। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को पता ही होगा कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से करीबन 22 अपाचे हेलीकॉप्टरों को खरीदने के बाद इंडियन आर्मी के तरफ से भी इन हेलीकॉप्टरों को खरीदने को लेकर इंटरेस्ट जताया गया, जिसके बाद गवर्नमेंट की तरफ से इन हेलीकॉप्टरों के डील को अंजाम दिया गया। Basically Apache helicopter Indian army के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाला दूसरा attack helicopter होगा और इससे पहले इंडियन आर्मी के बेड़े में ट्रू attack helicopter के रूप में लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर प्रचंड को शामिल किया गया है। दोस्तों, पहली बार अब इंडियन आर्मी भी यूटिलिटी हेलीकॉप्टरों के साथ साथ अटैक हेलीकॉप्टरों का उपयोग करने जा रहा है, क्योंकि इससे पहले इंडियन आर्मी केवल मात्र यूटिलिटी हेलीकॉप्टरों का ही उपयोग करता था और अटैक हेलीकॉप्टरों का जो जिम्मेदारी था वो इंडियन एयरफोर्स के पास था। अब दोस्तों, यहाँ पे जो अपाचे हेलीकॉप्टरों में डेजर्ट कैमोफ्लेज का इस्तेमाल का बात कहा जा रहा है, बेसिकली इसे सैंड कैमोफ्लेज भी कहा जाता है, जो कि डेजर्ट के कलर पे हेलीकॉप्टरों को रंगना कहा जाता है। और दोस्तों, ऐसे जो कैमोफ्लेज होता है ये लाइट ब्राउन कलर का और टैन होता है और सब कभी-कभी इसमें ग्रीन टोन्स का भी उपयोग किया जाता है ताकि ये जो हेलीकॉप्टर है ये अपने आप को डेजर्ट के कलर में छुपा सके। दोस्तों, इससे पहले इंडियन आर्मी के व्हीकल और इंडियन आर्मी के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले टैंकों को इस तरीके के डेजर्ट कैमोफ्लेज में रंगा जा चुका है और ये पहली बार इंडियन आर्मी अपने अटैक हेलीकॉप्टरों को ऐसे कैमोफ्लेज में रंग रहा है। हालांकि दोस्तों, आशा तो ये भी किया जा रहा है कि इंडियन आर्मी के जो प्रचंड हेलीकॉप्टर है उन्हें भी इस तरीके से डेजर्ट कैमोफ्लेज में रंगा जाएगा, क्योंकि इसका भी उपयोग राजस्थान के थार डेजर्ट में किया जाना है। दूसरी तरफ दोस्तों, आप लोगों को ये भी बता दूं कि डेजर्ट कैमोफ्लेज का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है ताकि जो डेजर्ट का रंग है उसमें हेलीकॉप्टरों को ढाला जा सके और हेलीकॉप्टरों को जब उड़ाया जाए तब दुश्मन के द्वारा आसानी से ये फर्क ना किया जा सके कि कौन सा हेलीकॉप्टर है और कौन सा आसपास में बिखरा हुआ पत्थर या रेत है। वहीं पे दोस्तों इन हेलीकॉप्टरों को इंडियन आर्मी के द्वारा क्लोज एयर सपोर्ट मतलब ग्राउंड सपोर्ट के लिए इस्तेमाल किया जाना है, जिसका मतलब यह है कि कई समय इन हेलीकॉप्टरों को लो फ्लाइंग भी करना पड़ेगा और उस दरमियान ऐसे जो कमफ्लाज है वो हेलीकॉप्टरों को दुश्मन के डायरेक्ट नजर से छुपा सकेगा। अब दोस्तों आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि फिलहाल जो अपाचे helicopter है इसे दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन attack helicopter का दर्जा दिया जा रहा है। और दोस्तों ये जो हेलीकॉप्टर है ये कोई नया हेलीकॉप्टर नहीं बल्कि सालों से लड़ाई में अपने आप को साबित किया हुआ एक ऐसा हेलीकॉप्टर है जो कि लगभग हर तरीके का लड़ाई का एक्सपीरियंस रखता है। और इसे देखते हुए ही पहले इंडियन एयरफोर्स की तरफ से जहां पे इन हेलीकॉप्टरों को खरीदा गया तो वहीं पे इंडियन एयरफोर्स के बाद इंडियन आर्मी के द्वारा अब इन हेलीकॉप्टरों को खरीदा गया है। जबकि दूसरी तरफ अपाचे helicopter को लेकर बोइंग कंपनी के एक वरिष्ठ अधिकारी के तरफ से कुछ समय पहले जानकारी दिया गया था कि इंडिया के द्वारा टोटल 39 ऐसे हेलीकॉप्टरों को खरीदने को लेकर इरादा रखा गया है, जिनमें आर्मी और एयरफोर्स के अगर हेलीकॉप्टरों को जोड़ा जाता है तो टोटल 28 ऐसे हेलीकॉप्टर बनता है और इंडिया और ऐसे 11 अतिरिक्त हेलीकॉप्टरों को खरीद सकता है, जिसे लेके बोइंग और भारतीय गवर्नमेंट के बीच में बातचीत चल रहा है। हालांकि गवर्नमेंट के तरफ से फिलहाल इसे लेके कोई ऐसा जानकारी नहीं दिया गया है, जबकि दूसरी तरफ इस दरमियान प्रचंड जैसे स्वदेशी हेलीकॉप्टरों का डेवलपमेंट किया जा चुका है, जिससे कि संभावनाएं फिलहाल काफी कम है। पर दोस्तों ये जो अपाचे helicopter है इससे पाकिस्तान और चाइना का हालत टाइट होने वाला है, क्योंकि अपाचे helicopter में काफी भारी भरकम हथियारों को लगाया जा सकता है और ऊपर से काफी हाई ऑल्टीट्यूड में भी उड़ान भरने का ये हेलीकॉप्टर क्षमता रखता है। और भारत की तरफ से इन हेलीकॉप्टरों के साथ साथ इसमें इस्तेमाल होने वाले हथियारों को भी खरीदा गया है। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल इंडियन एयरफोर्स के पास जो हेलीकॉप्टर है उसका डिप्लॉयमेंट जहां पे चाइना के साथ लगे हुए बॉर्डर रीजन में किया गया है, तो वहीं पे आर्मी के तरफ से इन हेलीकॉप्टरों को अगर पाकिस्तान के साथ लगे हुए बॉर्डर रीजन में डिप्लॉय किया जाता है तो इससे भारत के पास दोनों ही बॉर्डर में लड़ाई लड़ने के लिए अपाचे जैसे ताकतवर तरीन हेलीकॉप्टर होगा। जबकि दोस्तों प्रचंड हेलीकॉप्टरों को अगर देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक 160 से भी अधिक ऐसे हेलीकॉप्टरों को खरीदने को लेकर तैयारी किया जा चुका है, जिनमें करीबन 95 के आसपास हेलीकॉप्टर इंडियन आर्मी के लिए होगा, जबकि बाकी के हेलीकॉप्टर इंडियन एयरफोर्स के लिए होगा। और इससे आप लोगों को अंदाजा लग गया होगा कि इंडियन आर्मी अपने आर्मी एविएशन कोर को किस तरीके से ताकतवर तरीन हेलीकॉप्टरों के द्वारा लैस कर रहा है, जिससे कि आने वाले समय में किसी भी तरीके का लड़ाई के लिए इंडियन एयरफोर्स से क्लोज एयर सपोर्ट के लिए मदद मांगने का आवश्यकता न पड़े। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे अपाचे जैसे हेलीकॉप्टरों के द्वारा इंडियन आर्मी को मजबूत किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ इंडियन नेवी के अंडर वाटर ऑपरेशनों को और सेफ और एफिशिएंट बनाने के लिए आईआईटी के तरफ से एक कटिंग एज टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट किया जा रहा है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ये टेक्नोलॉजी असल में मरीन रोबोट है। मतलब दोस्तों अब आईआईटी भी इंडियन नेवी के लिए मरीन रोबोटों का डेवलपमेंट कर रहा है। दोस्तों मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी मतलब आईआईटी मंडी और पलाका के तरफ से एक ग्राउंड ब्रेकिंग इनोवेशन में काम किया जा रहा है और इन दोनों इंस्टीट्यूट के रिसर्चरों के द्वारा real time under water task के लिए एक मरीन रोबोट का डिजाइन किया जा रहा है। रिपोर्टों के मुताबिक state of the art robot होगा जो कि कई तरीके के आधुनिक टेक्नोलॉजी से लैस होगा और इंडियन नेवी के कई तरीके के ऑपरेशंस को एफिशिएंटली और कम रिस्क के साथ मिनिमम कॉस्ट में अंजाम दे सकेगा।
और दोस्तों, इस रोबोट का सबसे खास बात यह होगा कि ये रियल टाइम में प्रॉब्लम को एड्रेस करने में सक्षम होगा। अब दोस्तों, ट्रेडिशनल मेथड में ऐसे अंडर वाटर टास्क को निभाने के लिए नेवी के डाइवर्स को पानी के नीचे जाना पड़ता है या फिर भारी भरकम जो अंडर वाटर रोबोट्स है या फिर कहे तो अनमैन अंडर वाटर व्हीकल है उसका उपयोग किया जाता है। लेकिन आईआईटी के अधिकारियों की तरफ से बताया जा रहा है कि ये जो नया कटिंग एज टेक्नोलॉजी वाला रोबोट है ये असल में पुराने ट्रेडिशनल अंडर वाटर व्हीकलों के मुकाबले में काफी अधिक हल्का भी होगा और काफी फ्लेक्सिबल भी होगा। अब दोस्तों, लड़ाई जैसे सिचुएशन में पानी के नीचे डाइवर्स को जाके वहां पे मेंटेनेंस को काम या फिर कहे तो किसी भी तरीके के ऑपरेशंस को अंजाम देना काफी रिस्की होता है और भारी भरकम जो ट्रेडिशनल अंडर वाटर व्हीकल है उसे भी उपयोग करना उस दरमियान काफी टाइम कंज्यूमिंग होता है। पर आईआईटी के ये रोबोट अगर कम से कम टाइम के अंदर अपने काम को अंजाम देने में सक्षम होगा और वो भी डिसीजन मेकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेबिलिटी के साथ, तो आप समझ सकते होंगे कि इंडियन नेवी के अंडर वाटर ऑपरेशंस को और कितनी आसानी से अंजाम दिया जा सकेगा। दोस्तों, आईआईटी के रिसर्चरों के तरफ से जो रोबोट बनाया जा रहा है असल में ये नेवी के लिए जिन कामों को अंजाम दे सकेगा उसमें सबसे पहला है हल असेसमेंट। आप लोगों को बता दूं कि कई समय नेवी के ऑपरेशन के दरमियान जहाजों में जो हल है उसका इंस्पेक्शन पानी के नीचे जाके ही करना पड़ता है, क्योंकि ऐसे ऑपरेशन के दरमियान कई बार हल डैमेज हो जाता है या फिर उसमें जंग लग जाता है या फिर उसमें कई तरीके के जो मरीन्स लाइफ है वो भी ग्रो करता है। ऐसे में दोस्तों लड़ाई जैसे सिचुएशन में भी इस तरीके के मेंटेनेंस का काम का आवश्यकता पड़ सकता है जो कि ये रोबोट के द्वारा आसानी से अंजाम दिया जा सकेगा। जबकि इसके अलावा वेल्ड इंटेग्रिटी इंस्पेक्शन को भी अंजाम दिया जा सकता है, क्योंकि दोस्तों जो जहाज होता है उसमें कई सारे हिस्से में वेल्डिंग के काम को अंजाम दिया गया होता है और ऐसे वेल्डिंग का काम पानी के नीचे भी रहता है और कई बार ऑपरेशंस के दरमियान ऐसे वेल्डिंग जो है वो छूट ना गया हो या फिर उसमें किसी भी तरीके का कोई दरार ना हो, इसे भी जांचना पड़ता है। बेसिकली ऐसे जांच पड़ताल के लिए नेवी के डाइवर्स को ही पानी के नीचे जाना पड़ता है। लेकिन दोस्तों ऐसे रोबोट आने के बाद नेवी के डाइवर्स को हर बार पानी के नीचे जाके फिजिकली ऐसे डैमेज को जांचना नहीं पड़ेगा। और दोस्तों सबसे जो बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण काम है वो है कैथोडिक प्रोटेक्शन सिस्टम इंस्पेक्शन। दोस्तों पानी के नीचे जहाज के जो हल सेक्शन होता है वो ज्यादातर पानी में एक्सपोज रहता है, जिन कारणों के वजह से ज्यादातर यही जो सेक्शन है ये जंग का शिकार होता है। और दोस्तों इस जंग से बचाने के लिए इसमें कैथोडिक प्रोटेक्शन सिस्टम्स को लगाया जाता है। और दोस्तों अगर कभी ऐसे कैथोडिक प्रोटेक्शन सिस्टम डैमेज हो जाता है तो ये कई करोड़ डॉलर वाले जो हल होता है वो डैमेज हो सकता है। और दोस्तों एक बार अगर जहाज का हल डैमेज हो गया तो जहाज का स्ट्रेंथ और पहला जैसा नहीं रहता है। और दोस्तों ऐसे जो कैथोडिक प्रोटेक्शन सिस्टम्स का इंस्पेक्शन है उसे थोड़े थोड़े समय के इंटरवल में अंजाम देना पड़ता है, जिसके लिए ही सबसे अधिक ऐसे अनमैन्ड अंडर वाटर व्हीकल और कैमरा के साथ साथ डाइवर्स का उपयोग किया जाता है। लेकिन ऐसे अनमैन्ड रोबोटिक सिस्टम्स अगर आ जाता है तो इससे डाइवर्स के जो काम है वो और कम होगा, साथ ही साथ जहाजों को और अधिक सुरक्षित और अधिक सेफ रखा जा सकेगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि आईआईटी के तरफ से ये जो रोबोट का निर्माण किया जा रहा है ये किस तरीके से नेवी को और स्ट्रॉन्ग बना सकता है और आर्मी के द्वारा जो अपाचे जैसे हेलीकॉप्टरों को डेजर्ट के कलर में रंग के पाकिस्तान के साथ लगे हुए बॉर्डर में डिप्लॉय करने का तैयारी किया जा रहा है, ये असल में आर्मी को कितना मजबूत करेगा और पाकिस्तान को कितना बड़ा झटका देगा, कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।